एक्सरसाइज थ्री ई एक्सरसाइज क्या है? थ्री ई ठीक है? और ये है R.s.agarwal बुक से। और ये एक्सरसाइज में क्या है? क्यूब ऑफ़ अ बाइनोमियल। तो एक आइडेंटिटी हम आप लोग को पढ़ाए हैं। क्या पढ़ाए हैं? ए एक्स प्लस वाई का होल क्यूब, है ना? तो ये किसके इक्वल होता है? तो ये हम आप लोग को करना भी सिखा है। तो एक बार और देख लीजिए ध्यान से। तो ये x प्लस वाई और ये x प्लस वाई का क्या होल स्क्वायर है ना? और ये हम अच्छी तरह से करा चुके हैं। देखिए फिर से देख लीजिए। तो इस ब्रैकेट का मल्टीप्लाई इस पूरा से, तो देखिए x plus y as it is, और इसको हम लोग कैसे एक्सपेंड कर सकते हैं? तो x प्लस वाई का होल स्क्वायर क्या होता है? X square plus two x y plus y square, ठीक है। और इस ब्रैकेट का इस ब्रैकेट से मल्टीप्लाई कर दीजिए, क्या आ जाएगा? एक्स क्यूब, इसका इससे मल्टीप्लाई। अच्छा ऐसा कीजिए कि आप x का मल्टीप्लाई इससे कीजिए, x square plus two x y और प्लस क्या वाई स्क्वायर, और इस वाई का मल्टीप्लाई पूरा ब्रैकेट से, तो प्लस वाई का multiply x square plus two x y और प्लस में क्या वाई स्क्वायर के साथ मल्टीप्लाई कीजिए, क्या आ जाएगा? एक्स के मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर के साथ तो एक्स क्यूब प्लस इसका मल्टीप्लाई इसके साथ तो टू एक्स स्क्वायर वाई होगा, फिर एक्स का मल्टीप्लाई वाई स्क्वायर के साथ तो क्या आ जाएगा? एक्स वाई स्क्वायर। उसी तरह से इसको मल्टीप्लाई कराइए, वाई का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर के साथ तो x square y plus y का मल्टीप्लाई टू एक्स वाई के साथ तो क्या आ जाएगा? टू एक्स वाई स्क्वायर, फिर वाई का मल्टीप्लाई वाई स्क्वायर के साथ तो क्या आ गया? वाई क्यूब। यहाँ पर से आप क्यूब वाला टर्म को एक जगह कर लीजिए, x cube plus y cube, ये दो टर्म है क्यूब का, एक यहाँ पर है और एक यहाँ पर है, ठीक है। अब देखिए टू एक्स स्क्वायर वाई और एक्स स्क्वायर वाई क्या हो जाएगा? प्लस का थ्री एक्स स्क्वायर वाई हो जाएगा ना। और फिर plus x y square plus का और two x y square plus का, तो यहाँ भी क्या आ जाएगा? थ्री एक्स वाई स्क्वायर हो गया। अब देखिए एक तो हम इस फॉर्म में भी लिख सकते हैं इस आइडेंटिटीज को, है ना, और इसको और कैसा लिखा जा सकता है, इसका और एक क्या फॉर्म होता है, तो देखिए ध्यान से, ये x cube plus y cube और ये दोनों टर्म में क्या कॉमन आ रहा है, तो ये दोनों टर्म में पहले तो थ्री कॉमन आ रहा है, ठीक है, फिर यहाँ भी एक्स स्क्वायर है और यहाँ एक्स है तो एक्स कॉमन आ जाएगा, यहाँ वाई है और यहाँ वाई स्क्वायर तो वाई कॉमन आ जाएगा, अंदर क्या बच जाएगा, तो देखिए थ्री कॉमन आ गया, एक्स यहाँ से कॉमन आ गया और यहाँ से वाई कॉमन आ गया, तो यहाँ क्या बच गया होगा? एक्स ठीक, ये प्लस का साइन, फिर यहाँ देखिए थ्री कॉमन आ गया, एक्स कॉमन आ गया और वाई स्क्वायर में से वाई कॉमन आ गया तो वाई बच गया होगा। तो उसका एक फॉर्म ये होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। तो ये दोनों टर्म में से क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा, दोनों टर्म को यूज करके क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे हम लोग। तो दोनों टर्म को बढ़िया से आप समझ लीजिए, ठीक है। तो ये हो गया आपका एक आइडेंटिटीज, और एक आइडेंटिटीज और है, आइडेंटिटीज और है एक्स माइनस वाई का होल क्यूब, ये किसके इक्वल में आएगा, तो ये देखिए इसको इस तरह से लिख सकते हैं हम लोग, एक्स माइनस वाई और एक्स माइनस वाई का होल क्यूब, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स माइनस वाई का होल क्यूब, होल क्यूब नहीं होगा, यहाँ यहाँ क्या होगा स्क्वायर, दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे तो होल क्यूब हो जाएगा। अब देखिए x minus y as it is, और इसको कैसे एक्सपेंड कर सकते हैं हम लोग, तो ये किया जा सकता है x square minus two x y plus y square, ठीक है। अब देखिए मल्टीप्लाई कराइए इस ब्रैकेट का इस पूरा ब्रैकेट से, यानी x का मल्टीप्लाई इस पूरा ब्रैकेट के साथ, तो x square minus two x y और प्लस वाई स्क्वायर, फिर इस माइनस वाई का मल्टीप्लाई कराइए इस पूरा ब्रैकेट से, है ना, तो x square minus two x y और प्लस वाई स्क्वायर। अब मल्टीप्लाई कराइए, क्या आ जाएगा, एक्स का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर के साथ तो एक्स क्यूब, फिर एक्स का multiply minus two x y के साथ तो माइनस का टू एक्स स्क्वायर वाई, फिर एक्स का मल्टीप्लाई वाई स्क्वायर के साथ क्या आ जाएगा, प्लस का एक्स वाई स्क्वायर। यहाँ तो समझ में आ गया होगा। अब इसका कराइए माइनस वाई का मल्टीप्लाई एक्स स्क्वायर के साथ तो माइनस एक्स स्क्वायर वाई, फिर माइनस वाई का multiply minus two x y के साथ तो plus two x y square, है ना, फिर माइनस वाई का मल्टीप्लाई प्लस वाई के साथ, वाई स्क्वायर के साथ तो माइनस का वाई क्यूब। अब देखिए क्यूब वाला टर्म को साथ में लिख लीजिए, तो x cube minus y cube, यहाँ से एक्स क्यूब और यहाँ से माइनस का वाई क्यूब, वाई क्यूब, ठीक है। फिर ये माइनस का टू एक्स स्क्वायर वाई और माइनस का एक्स स्क्वायर वाई क्या हो जाएगा, माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर वाई। उसी तरह से यहाँ देखिए प्लस का एक्स वाई स्क्वायर और प्लस का टू एक्स वाई स्क्वायर, तो क्या आ जाएगा, प्लस का थ्री एक्स वाई स्क्वायर, है ना। तो इस आइडेंटिटी का एक फॉर्म तो ये हो गया आपका, इसका भी यूज करेंगे हम लोग। और इसका एक और फॉर्म होता है, वो फॉर्म देख लीजिए क्या होता है। तो ये x cube as it is बढ़िया से। X cube as it is minus का वाई क्यूब भी ऐसे ही, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ से क्या कॉमन लिया जा सकता है ये दोनों टर्म में, तो माइनस कॉमन आ सकता है, थ्री आ सकता है, एक्स दोनों में है तो एक्स भी आ सकता है, वाई भी दोनों में है तो वाई भी आ सकता है। तो अंदर क्या बच जाएगा, तो देखिए थ्री कॉमन आ गया, एक्स कॉमन आ गया एक्स स्क्वायर में से और वाई में से वाई कॉमन, तो एक्स स्क्वायर में से एक्स कॉमन आ गया तो अंदर क्या बच गया होगा, एक्स। अच्छा माइनस कॉमन लिए तो माइनस और माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, है ना। और यहाँ पर से देखिए थ्री कॉमन है, एक्स कॉमन है और वाई स्क्वायर में से वाई कॉमन है, तो क्या बच गया होगा, वाई। तो एक फॉर्म ये हो गया आपका। तो दोनों फॉर्म को यूज करेंगे हम लोग, तो इसीलिए इसको ध्यान से समझिएगा, है ना। तो ये हो गया आपका सेकेंड टाइप का आइडिया। तो इस एक्सरसाइज में क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन है एक्सपेंड करना किसको, तो देखिए थ्री एक्स प्लस टू का होल क्यूब, इसको एक्सपेंड करना है। तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले देखिए ये किस आइडेंटिटी से बिलोंग कर रहा है, तो ये x प्लस वाई का आइडेंटिटी है, है ना, x प्लस वाई का क्या है, होल क्यूब। तो ये आइडेंटिटी किसके इक्वल में होता है ये आपको हम बता चुके हैं, तो एक बार और देख लीजिए। तो x प्लस वाई का होल क्यूब होता है x cube plus y cube plus three x y और ब्रैकेट में क्या आ जाएगा, x प्लस वाई, इसके इक्वल में होता है, ठीक। तो अब देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे। <coughs> तो कंपेयर कराइए कि x के प्लेस में क्या है, तो x का प्लेस में है थ्री एक्स, वाई का प्लेस में क्या है, तो y के प्लेस में है टू, और जहाँ जहाँ x और y है वहाँ वहाँ पुट कर दीजिए x और y का वैल्यू। तो x क्यूब है तो x के प्लेस में क्या था, थ्री एक्स, तो यहाँ लिख लीजिए आप थ्री एक्स और इसका क्या चलेगा, क्यूब, ठीक है। y क्यूब है तो y के जगह में क्या है, टू, तो प्लस टू, इसका क्या चल रहा है, cube plus three as it is into x, है ना, इंटू एक्स और वाई। एक्स के प्लेस में क्या है, तो थ्री एक्स और वाई के प्लेस में क्या है, तो टू, अंदर में क्या है, एक्स प्लस वाई, तो एक्स क्या है, थ्री एक्स और प्लस वाई कितना है, टू।
अब इसको सॉल्व कर दीजिए। तो देखिए थ्री एक्स का क्यूब यानी थ्री का भी क्यूब एक्स का भी क्यूब, थ्री का क्यूब क्या होता है तो ये होता है ट्वेंटी सेवन और एक्स का क्यूब प्लस टू का क्यूब एट प्लस मल्टीप्लाई कीजिए इसको आपस में, तो थ्री थ्री जा नाइन और नाइन टू जा एट्टीन और एक्स एट्टीन एक्स है ना, और ब्रैकेट के अंदर में क्या है तो थ्री एक्स प्लस टू है। इसको आगे सॉल्व कीजिए, ये ट्वेंटी सेवन का x cube as it is plus eight plus eighteen x का मल्टीप्लाई थ्री एक्स के साथ, तो क्या आ जाएगा, तो ये आ जाएगा फिफ्टी फोर एक्स स्क्वायर, ठीक है। फिर एट्टीन एक्स का मल्टीप्लाई प्लस टू के साथ तो प्लस थर्टी सिक्स एक्स है ना, इस तरह से होगा। अब देखिए आगे कुछ सॉल्व किया जा सकता है और आगे इसका, तो जितना वेरिएबल वाला टर्म है उसको आप पहले लिख लीजिए, लास्ट में कांस्टेंट टर्म को लिखिए। तो लिखिए तो twenty seven x cube plus fifty four x square plus thirty six x और लास्ट में क्या एट, इस तरह से हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर वन। तो कैसे हुआ, तो सबसे पहले क्वेश्चन जो है उसको देख के पता करना है कि किस आइडेंटिटी से ये बिलोंग कर रहा है। तो देखिए थ्री एक्स प्लस टू का होल क्यूब है, यानी क्या है एक्स प्लस वाई का होल क्यूब, और एक्स प्लस वाई का होल क्यूब हम लोग क्या पढ़े हैं, ये वाला एक्स प्लस वाई का होल क्यूब किसके इक्वल होता है, x cube plus y cube plus three x y और ब्रैकेट में क्या एक्स प्लस वाई। कंपेयर कराइए, एक्स के प्लेस में क्या है थ्री एक्स और वाई के प्लेस में क्या है टू, और जहाँ जहाँ आपको एक्स और वाई नज़र आ रहा है वैल्यू आप पुट कर दीजिए, सॉल्व कीजिए, आपके पास आंसर इस तरह से निकल कर आ जाएगा। तो ये हो गया आपको क्वेश्चन नंबर वन का सेकेंड पार्ट देखिए क्या है, तो ये है three a plus one upon four b और इसका क्या है क्यू, ठीक है। तो देखिए कैसे बनेगा, तो ये भी किस आइडेंटिटी से बिलोंग कर रहा है, तो x plus Y का होल क्यूब है, x plus Y का होल क्यूब, और ये किसके इक्वल में होता है, तो ये होता है x cube plus y cube plus three x y और एक्स प्लस वाई के, है ना। अब देखिए x के प्लेस में क्या है, कंपेयर कराइए, x के प्लेस में क्या है थ्री ए, तो x के जगह हम लिखेंगे हम लोग थ्री ए, और y के प्लेस में क्या है, तो y है वन अपॉन फोर बी, है ना। और जहाँ जहाँ x और y है वहाँ वहाँ ये वैल्यू पुट कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पर x है तो x क्या है थ्री ए, और इसका क्या है? क्यूब, है ना, प्लस यहाँ वाई है, वाई क्या है? वन अपॉन फोर बी, तो वन अपॉन फोर बी, और इसका क्या है? Cube plus <clears throat> three into x क्या है? थ्री ए इंटू वाई क्या है? वन अपॉन फोर बी, और अंदर में क्या है? एक्स प्लस वाई, तो एक्स क्या है? थ्री ए प्लस वाई क्या है? वन अपॉन फोर बी। अब इसको सॉल्व करा दीजिए, आंसर आपके सामने आ जाएगा। कराइए तो थ्री का क्यूब क्या होगा? ट्वेंटी सेवन और ए क्यूब, है ना, थ्री ए क्यूब है तो थ्री का भी क्यूब और ए का भी cube plus one upon four B का क्यूब, तो वन का क्यूब क्या आ जाएगा? वन, और फोर का क्यूब क्या आता है? तो सिक्सटी फोर, है ना, और बी क्यूब, ठीक है, plus three into three nine A, लिखिए nine A into one upon four B, और ये आ जाएगा three A plus one upon four B, ठीक है। फिर से एक लाइन और, ये twenty seven A cube plus one upon sixty four B cube plus ये नाइन ए को मल्टीप्लाई कीजिए वन से, तो नाइन ए अपॉन क्या? फोर बी, और मल्टीप्लाई में क्या है? Three A plus one upon four B, है ना। अब सॉल्व कीजिए इसको आराम से। तो देखिए twenty seven A cube as it is plus one upon sixty four B cube, है ना, plus nine A upon four B का मल्टीप्लाई थ्री ए के साथ, तो कीजिए नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन, ए का मल्टीप्लाई ए के साथ तो ए स्क्वायर और अपॉन में क्या? Four B plus nine A का multiply one upon four B के साथ, तो nine A upon four B है तो नाइन ए का मल्टीप्लाई वन के साथ तो क्या आ जाएगा? नाइन ए, और फोर बी का मल्टीप्लाई फोर बी के साथ तो सिक्सटीन बी स्क्वायर, ये आ जाएगा आपका आंसर क्वेश्चन वन का सेकेंड पार्ट। तो कैसे कराया गया, तो जो क्वेश्चन है उसका कंपेयर कराइए आप किस आइडेंटिटी से है, और वहाँ देखिए कि आप कि एक्स के प्लेस में क्या है और वाई के प्लेस में क्या है, और एक्स और वाई के प्लेस में आप उस वैल्यू को पुट कर दीजिए जो एक्स के प्लेस में था और वाई के प्लेस में था, और उसको सॉल्व कीजिए एकदम सिंसियर होकर सावधानी से, तो आपको आंसर निकल कर सामने आ जाएगा। तो ये हो क्वेश्चन नंबर वन का सेकेंड पार्ट। क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट, तो देखिए क्या है, ये है one plus two upon थ्री ए का होल क्यूब। तो यहाँ भी देखने से लग रहा है कि ये कौन सा आइडेंटिटी है, तो ये है ए प्लस बी का होल क्यूब, और ये किसका है, तो देखिए A cube plus B cube plus three A B plus A plus B, यही तो होगा। चाहे एक्स प्लस वाई का होल क्यूब बोलिए, चाहे ए प्लस बी का होल क्यूब बोलिए, बात तो वही होगा, A cube plus B cube plus three A B plus into A plus B, ठीक है। तो ए के प्लेस में क्या है, तो ए के प्लेस में है वन और बी के प्लेस में है टू अपॉन थ्री ए। तो जहाँ जहाँ ए बी है वहाँ वहाँ ए बी का वैल्यू पुट कर दीजिए। तो यहाँ देखिए ए है तो ए के प्लेस में किया वन और वन का क्या है यहाँ पर क्यूब प्लस बी है तो बी के प्लेस में क्या है टू अपॉन थ्री है, तो लिखिए टू अपॉन थ्री ए का होल क्यूब है ना, प्लस थ्री इंटू ए, ए क्या है वन इंटू बी, बी क्या है तो टू अपॉन थ्री ए है ना, और ए प्लस बी तो ए क्या वन और प्लस बी तो टू अपॉन थ्री ए, ठीक है। तो सॉल्व कीजिए इसको। तो वन का क्यूब क्या होता है वन प्लस टू का क्यूब एट, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन और A cube plus three into one three, और ये थ्री से ये थ्री कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा टू ए, और टू ए का मल्टीप्लाई वन के साथ तो क्या आ जाएगा टू ए, और इस टू ए का multiply two upon three A के साथ, तो टू ए का मल्टीप्लाई टू ए के साथ कीजिए तो क्या आ जाएगा प्लस का फोर ए स्क्वायर और थ्री एज it is है ना। तो ये हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर वन का थर्ड पार्ट। ये है, जरा देख लीजिए, आंसर है इसका one plus eight upon twenty seven A cube plus four upon three A square plus two A है ना, तीनों है तो ठीक है। तो अब इसको किस तरह किए हैं ये समझिए। तो क्वेश्चन क्या था, one plus two upon three A का होल क्यूब और किस आइडेंटिटी से बिलोंग करता है, ए प्लस बी का होल क्यूब से, और ये किसके इक्वल में होता है, cube plus B cube plus three A B into A plus B, और ए के प्लेस में क्या है वन और बी के प्लेस में क्या है टू अपॉन थ्री ए, और जहाँ जहाँ ए बी है वहाँ वहाँ वैल्यू पुट कर दीजिए और सिंसियर होकर इसको आप सॉल्व कीजिए तो आपके सामने ये आंसर आ जाएगा। तो इस तरह से हो जाएगा क्वेश्चन नंबर का वन का थर्ड पार्ट। देखिए तो क्वेश्चन नंबर टू क्या है, ये है five A minus three B का होल क्यूब। ये क्वेश्चन नंबर टू का फर्स्ट पार्ट है, ठीक है। Five A minus three B का होल क्यूब। तो देखिए एक आइडेंटिटी हम लोग और पढ़े हैं, वो क्या पढ़े हैं, एक्स माइनस वाई का होल क्यूब। ये किसके इक्वल में होता है, तो ध्यान दीजिएगा, ये होता है x cube minus y cube minus three x y और अंदर में क्या बच जाएगा, एक्स माइनस वाई। ये इसके इक्वल में होता है। तो हम लोग क्या करेंगे कि एक्स और वाई का वैल्यू देखेंगे क्या है और उसको एक्स और वाई के प्लेस में पुट कर देंगे। तो देखिए एक्स के प्लेस में क्या है, तो एक्स के प्लेस में है फाइव है, है ना, और वाई के प्लेस में क्या है, तो वाई के प्लेस में क्या है, थ्री बी, तो थ्री बी, और जहाँ जहाँ एक्स वाई है उसका वैल्यू पुट कर जाइए। तो देखिए एक्स है तो एक्स क्या है, फाइव है, और इसका क्या है, क्यूब माइनस फिर है वाई, वाई क्या है, थ्री बी, इसका क्या चल रहा है, cube minus three into x, x क्या है, फाइव है, इंटू वाई, वाई क्या है, थ्री बी, है ना, और एक्स माइनस वाई तो five A minus three B, इस तरह से वैल्यू पुट हो जाएगा। अब इसको आराम से सॉल्व कीजिए। तो फाइव का क्यूब क्या होता है, तो वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव और ए क्यूब, है ना, फाइव का क्यूब मीन्स क्या, five into five into five, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, है ना। तो ये बताने का चीज़ नहीं है आप लोग को, अच्छी तरह से जानते हैं। मैं थ्री का क्यूब क्या होगा, ट्वेंटी सेवन और बी का क्यूब माइनस मल्टीप्लाई कराइए, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, फिफ्टीन थ्री जा फोर्टी फाइव और ए और बी, ए बी, अंदर क्या है, five A minus three B, ठीक है। और सॉल्व कीजिए इसको, तो ये वन ट्वेंटी फाइव का A cube minus twenty seven B cube minus forty five A B का फाइव ए से मल्टीप्लाई कीजिए, तो फोर्टी फाइव का पहले फाइव से कराइए, कितना आ जाएगा, तो देखिए फाइव फाइव जा twenty five carry two, five four जा ट्वेंटी और टू ट्वेंटी टू, और ए का मल्टीप्लाई ए के साथ तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर और बी एज इट इज, है ना। अब minus forty five A B का मल्टीप्लाई माइनस थ्री बी के साथ तो क्या आ जाएगा, प्लस का, ठीक है। तो फोर्टी फाइव का मल्टीप्लाई थ्री से कराइए तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, है ना, थ्री फोर जा ट्वेल्व और वन थर्टीन, ठीक है, और ए एज इट इज, अब बी का मल्टीप्लाई बी के साथ तो बी स्क्वायर। तो इस तरह से हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर टू का सेकेंड पार्ट। तो कैसे कराया गया, तो पहले इसका आंसर देख लेते हैं, तो आंसर मैच किया कि नहीं। तो इसका आंसर है 125 a cube minus twenty seven b cube minus two two five a square b और plus one hundred thirty five a b square, ठीक है। तो आंसर तो ठीक है, तो कैसे किया गया, तो देखिए क्वेश्चन क्या था, five a minus three b का होल क्यूब, और ये देखने से पता चल रहा है कि एक्स माइनस वाई का होल क्यूब का आइडेंटिटीज लगेगा यहाँ, और एक्स माइनस वाई का होल क्यूब का आइडेंटिटीज किसके इक्वल में होता है, तो x cube minus y cube minus three x y minus x minus y, है ना। तो देखिए अब एक्स के प्लेस में क्या है, फाइव ए, और वाई के प्लेस में क्या है, थ्री बी, और जहाँ जहाँ एक्स और वाई है वहाँ वहाँ आप वैल्यू पुट कर दीजिए और सिंसियर होकर एकदम अलर्ट होकर इसका कैलकुलेशन कीजिए, तो वहाँ पर से आपको ये आंसर निकल कर सामने आ जाएगा। तो इस तरह से हो जाएगा आपका क्वेश्चन नंबर टू का पार्ट।